ओम स्री गनी सायनमा दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो जनवरी मंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन उम रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चाड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहीगा कुम राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आप के लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों यदि आप वैवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेस के लिए भी आज आप अवसर ढूंड सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेस के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। वेश करें जिससे आपको काम्याभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तों साथ इसाथ कोई आप प्रतियासित आये या सायद विरासत आपका इंतजार कर रही है इस आये का अच्छे से प्रियोग करें जैसे किसी यात्रा या ऐसी क अपने आसपास के लोगों से मिलें और अपने वरिष्ट को प्रबावित करने के लिए सब्दों की अपनी निपुणता का प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शांदार समय हैं आपके साथ ही और से काहों को पहचानेंगे दोस्तों रचनात्मक कारों के प्रिति आज आपका रुजहान बढ़ेगा इस अवसर का आप लाब उठाएं और नए तरीके से काम करने का मौका हाथ से ना जाने दे अपनी रचनात्मकता से अपने घर को खूब सूरत बना सकते हैं अपनी कार चमता से दूसरों को आज आप प्रभावित करेंगे कर चेत्र में तरक्की के योग हैं आस्मिक धनला भी आज आपको हो सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों घरेलू समस्याओं को दूर करने में ही आपका घरेलू विकास संभव ह अन्य था परिशानिया बढ़ सकती हैं अपने आप पर भरोसा करें तथा अपने घर परिवार के सदस्यों पर भरोसा करें किसी अन्य व्यक्ति पर भरोसा ना करें अनावशक परिशानिया उत्पन हो सकती हैं साथिसाथ परिवारिक इस्तितियां तनावपूर्ण हो सकती हैं जिसकी वज़े से घर में बिखराव का माहूल हो सकता है इसलिए घर परिवार में आपसी समंजस बनाए रखने का प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरुसा करते हुए किसी भी कार्रे को करें अपनी जिम्मे बेहन माता पिता या पडोसी उन्हें सांती प्रदान करें यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंद्रित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहुत से लोग आप से कई मांगी रख सकते हैं इससे आपका अ जरूरी सफलता मिलेगी एक नुकसान या दुखद जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबाबित कर रहा हैं आपको बेचेन करेगा दोस्तो कारे भार की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंगे इसलिए किरोद की आज अधिकता रहेगी नकार तमक विचारों से दूर रहें और अधिकारियों से वाद विवाद करने से बचें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली हैं दोस्तो आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना होगा क्योंकि जरा सी भी बात बड़ी हो सकती हैं और उसका प्रभाब आपके प्रेम जीवन में नकारत्मक रूप से आ सकता है आपकी प्रेम पाने की भी आज मुराद पूरी होगी और ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आएगा जो आपको एक प्रेतम के रूप में प्यार देगा और एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन साबित होने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाई के गतिविदियां सफल होंगी और कारोबार में धनलाव के इस्तिती रहेगी प्रॉपर्टी और सेयर भजार में निवेश करना अनलाबदायक रहेगा अनावाशक खर्च की भी अधिता रहेगी जिस पर आपको कंट्रोल करना पड़ेगा साती सात नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा विध्यार्तियों के लिए दिन आज का मिला जुला रहने वाला है दोस्तों आज आपके लिए वेपार से संबंदित किसी यात्रा पर जाने के भी योग बनेंगे तोट का चैरी से संबंदित कोई अच्छी आज आपको प्राप्त हो सकती है साथी साथ जो लोग सरकारी छित्र में नौकरी करते हैं उन्हें जल्द ही सरकारी वाहन अत्वा मकान का सुक मिल सकता है आपकी आमंदनी में अच्छी खासी व्रद्दी आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती है दोस्तों समय आज का आपके केलियर केरे काफी अनुकूल होगा और आपको सरकारी छित्र में काफी फायदा होगा आपको अपने कामों के लिए श्वैम पर ही निर्बन होना होगा ना कि दूसरों पर साथी साथ बेरोजगारों को भी रोजगार के ने अवसराज प्राप्त होंगे वेपार धंदे में अच्छा लाब मिलने की संभाव न रहेगी लेकिन अनावस्षक खर्चों की भी अधिक्ता रहेगी शावधन रहें दोस्तो बात कर लेती हैं जब का स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आपको किसी तरह के स्वास्त से संबंदित गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ सकता हैं इसलिए किसी भी तरह की स्वास्त संबंदित समस्याओं उत्पन होने पर समय से उपचार कराना बेहद आवशक हैं जिससे समय रहते किसी भी तरह की अनहोनी को रोका जा सके शावधान रहें इसलिए दोस्तों आप अपने खान पान पर विशेश रूप से ध्यान दें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रूपाय क्या हैं दोस्तों आज आप इश्णान आदिस्टे निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री राम के मंदिर जाएं और दाहिने हात के अंगूटे से हनुमान जी के सर से सिंदूर लेकर सीता माता के चर आपकी हर मनों कामना पूरी होगी जै दोस्तों आप इस प्रकारिस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाभ प्राप्त होगा दोस्तों भगवान बजरंग बली का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै बजरंग बली अवश्य लिखे और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद